Welcome to my channel kaim'sstudy. In this video we are going to discuss the exceptions under the Income Tax Act nineteen sixty one. आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि Income Tax के अंदर, ठीक है, जो आपका Income Tax act होता है नाइनटीन सिक्सटी वन का, उसके अंदर आपको कुछ एक्सेप्शंस गिवन है, ठीक है, उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये जो आपकी एक्सेप्शंस है ये किस चीज़ की एक्सेप्शन है, ठीक है, ये एक्सेप्शन किसकी है, आपकी basic rule की, ठीक है। अब देखिए basic rule क्या होता है। Basic rule को समझने के लिए आपको दो टर्म्स समझनी होंगी। assessment year जो कि आता है आपका section sub section two sub section nine में, एंड previous year ये आता है आपका सेक्शन थ्री में। इन दोनों पे मैंने पहले ही वीडियो बनाई हुई है, ठीक है, आप वो वाली वीडियो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। बट अगेन यहाँ मैं आपको इन ब्रीफ बताती हूँ। previous year क्या होता है कि वो वाला साल या वो वाला समय, ठीक है, जिस टाइम पे आपने अपनी इनकम को अर्न किया होता है, जिस टाइम ने अपनी इनकम को कमाया होता है, ठीक है। एंड assessment year क्या होता है कि जो अपनी कमाई हुई इनकम है, ठीक है, जो आपकी पिछले साल जितना भी अपने पैसा कमाया है उस पैसा कमाए उस इनकम पे, ठीक है, आप जब आगे टैक्स पे करते हो तो उसे हम कहते हैं assessment year. Simple previous year में कि जिस साल में आपने अपनी इनकम को अर्न किया है, एंड assessment year कि जिस साल में आपने अपनी previous year की इनकम पे अपना टैक्स पे किया, अपने टैक्स को असेस किया है, वो आपकी assessment year आती है। नेक्स्ट हम देखते हैं basic rule क्या है आपका Income Tax का। अब देखिए basic rule क्या है Income Tax का। Basic rule के अकॉर्डिंग एक पर्सन, ठीक है, सपोज अगर उसने एटीन नाइनटीन में अपना काम किया, ठीक है, एटीन नाइनटीन एटीन नाइनटीन में उसने अपना प्रॉफिट अर्न किया, ठीक है, एंड वो क्या होगा उसका previous year, कहते हैं वो जो previous year के जितना भी उसने कमाया है, ठीक है, इनकम कमाई है, उस इनकम पे टैक्स का पे करेगा वो इन the future में, it means आने वाले समय पे वो पे करेगा, ठीक है। तो ये आपका basic rule कहता है कि पहले कमाई करो previous year में, कमाई करने के बाद जो आने वाला टाइम है, ठीक है, आपका assessment year, उसमें आपने अपनी इनकम को इनकम पे टैक्स पे करना है। अब नेक्स्ट एक्सेप्शंस का क्या मतलब होता है। Exception of business basic rule, इसका मतलब है कि वो टाइम या आप वो केस या वो कंडीशन, ठीक है, जिस कंडीशन में आप जो अपना टैक्स है, ठीक है, वो अपनी previous year में पे कर देते हो। वैसे तो टैक्स का पे होना था assessment year में, ठीक है, अपनी basic rule के अकॉर्डिंग, बट कहते हैं एक्सेप्शंस के अकॉर्डिंग आप जो है previous year में टैक्स पे कर देते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपको कई अलग अलग टाइप से पूछा जा सकता है इन the examination. जैसे कि आपको अगर बोला है कि ऐसी कंडीशंस या ऐसे केस बताओ जिनमें हम अपने assessment year की वेट बिल्कुल नहीं करते, हम अपने previous year में ही टैक्स को पे कर देते हैं। एक तो ये इस टाइप का हो गया, ठीक है। And second, exceptions of a basic rule under the income tax act की basic rule के कहते एक्सेप्शंस क्या है, ठीक है, कहाँ कहाँ basic rule अप्लाई नहीं होता। ऐसे आपको कई तरीके से ये क्वेश्चन आ सकता है। अब देखते हैं कि कौन सी एक्सेप्शन है, ठीक है। ये जो एक्सेप्शन है आपको Income Tax के अंडर सेक्शन one seventy two से लेकर वन सेवेंटी सिक्स तक है, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं first case, shipping business income of non resident ship owner, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, फॉर एग्जांपल ये वैसे इसका सेक्शन है सेक्शन one seventy two. अब देखिए इसकी एग्जांपल, जैसे कि एक्स, ठीक है, ये कहाँ रहता था, यू एस में रहता था, यू एस ए में, ठीक है, रहता था। एंड ये क्या था, एक शिप का ऑनर था, ठीक है, ये शिप ओनर था। इसका जो है बिजनेस क्या था, शिपिंग का बिजनेस था। एंड एक्स का जो शिपिंग का बिजनेस है, ठीक है, उसमें से जो एक शिप है वो कहाँ जाती थी, हमारे तमिल तमिलनाडु पोर्ट में, ठीक है, जाके रुकती थी, ठीक है। और वहाँ जाके क्या करती थी, उन उस पोर्ट में से कोई भी पैसेंजर, ठीक है, या कोई भी कार्गो, कार्गो का मतलब क्या होता है, कार्गो मतलब होता है सिंपल सामान, ठीक है, जो आपको जो गुड्स आप ट्रांसफ़र करते हो, ठीक है, from one place to another place with the help of ship, ठीक है, जो आपकी शिपिंग बिजनेस है, ठीक है, आप जो एक जगह से दूसरी जगह आप अपने सामान को यहाँ वहाँ करते हो, ठीक है, ये आपका कहाँ आता है, कार्गो में। जो सिंपल कार्गो के आपका सामान के गुड्स हैं आपकी। अब देखिए एक्स ने अगेन शिप, ठीक है, भेजी अपनी तमिलनाडु में, ठीक है, और वहाँ से शिप ने क्या किया, कुछ पैसेंजर्स और कुछ कार्गो, ठीक है, उठाए। अब देखिए पैसेंजर्स से उस शिप को या एक्स को कि कितना फ़ायदा हुआ, टेन लाख की, ठीक है, इनकम होगी। एंड कार्गो से कार्गो उठाने पे उसको कितना फ़ायदा होगा, अगेन टेन लाख की, it means उसकी टोटल इनकम कितनी होगी, बीस लाख की उसको इनकम होगी, ठीक है। और ये जो इनकम है ये इसको कहाँ से हुई, इंडिया की टेरिटरी से हुई ना, कि ये जो कमाई उसने की है ये उसने इंडिया से की है, इंडिया की लोकेलिटी से की है। तो अब कहते हैं रूल के अकॉर्डिंग जो ये एक्स है, ठीक है, अपना जो कि यू एस ए में रहता है, ठीक है, बट उसने अगेन बिजनेस के जो बिजनेस की जो कमाई की है वो इंडिया से की है। It means कहते हैं इस जो भी उसने कमाया, ठीक है, उस पर उसने टैक्स तो पे करना होगा अगेन। बट हम क्या कहते हैं वेट करेंगे एक्स की कि हाँ भाई जैसे कि अगर उसने आज तो बीस लाख कमा लिए, बट क्या वो बाद में फिर आएगा मुझे टैक्स पे करने, then उस केस में क्या करती है अपनी गवर्नमेंट, कहते हैं हम assessment year का वेट नहीं करते। क्यों? क्योंकि मे बी जो आपका है जो एक्स जो आपका शिपिंग बिजनेस है, ठीक है, जिसका ऑनर है एक्स, कहते हैं मे बी आज तो उसने बीस लाख कमा लिए, ठीक है, आज करंट ईयर में, कहते हैं जो आपका नेक्स्ट होता है assessment year, मे बी उसमें वो ना आए, ठीक है, अपना टैक्स पे करने, then क्या होगा, फर्म को या गवर्नमेंट को क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। एंड उस लॉस को बचाने के लिए कहते हैं गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड करती है, कहते हैं जो भी, ठीक है, उसका शिप है, ठीक है, हम उस शिप को तब तक कहते हैं वापस नहीं जाने देंगे यू एस ए में जब तक वो टैक्स की अमाउंट आज के आज, ठीक है, previous year में नहीं पे कर देता। जैसे कि उसकी अमाउंट थी ट्वेंटी लाख, ठीक है, अब इस पे उसने कहते हैं कितना टैक्स पे करना है, इसका भी एक रेट होता है जो कि होता है सेवन पॉइंट फाइव, ये आपका फिक्स होता है शिपिंग बिजनेस में, ठीक है। कहते हैं कि जितना भी तूने कमाया, ठीक है, उसका सेवन पॉइंट फाइव जो है मुझे टैक्स अभी के अभी पे कर, अगर नहीं पे किया then हम आपकी जो शिप है वो हम आगे आपके यू एस ए में आपकी जो जो भी कंट्री है, ठीक है, वहाँ हम नहीं जाने देंगे। तो ये थी आपकी पहली पहला केस, ठीक है, पहली एक्सेप्शंस, जिसमें अगेन जो आपकी गवर्नमेंट है वो assessment year का बिल्कुल भी वेट नहीं करती। वो क्या करती है, जिस टाइम आपने पैसा कमाया तो उसी टाइम ही आपसे टैक्स की अमाउंट कलेक्ट कर लेती है, बिल्कुल भी assessment year का वेट नहीं करती।
नेक्स्ट आपकी एजम्पशन है जिसका सेक्शन है one seventy four, persons leaving India. कहते हैं वो पर्सन, ठीक है, जो आपका इंडिया छोड़ के जा रहा है, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल समझते हैं। जैसे कि वाई था, ठीक है, एक पर्सन, ये इसने क्या किया, कहते थर्टी फर्स्ट अगस्त को इसने डिसाइड किया कि मैं फाइनली, ठीक है, अपने इंडिया को क्या कर रहा हूँ, लीव करके जा रहा हूँ, ठीक है, छोड़ के जा रहा हूँ, किसी बाहरले देश में शिफ्ट करूँगा, ठीक है। Then इस केस में अगर मैं देखूँ कि उसने ट्वेंटी ट्वेंटी में, ठीक है, कितने मंथ या कितने नंबर ऑफ डेज़ तक, नंबर ऑफ डेज़ का स्टे किया अपने इंडिया में, then वो कैसे कैलकुलेट होगा। अपना साल कहाँ से स्टार्ट होता है, अप्रैल से, फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी से लेके थर्टी फर्स्ट अगस्त तक, ठीक है। कितना टाइम हुआ, फाइव मंथ, ठीक है। कहते हैं इस पाँच महीने तूने कुछ ना कुछ इनकम तो की होगी, कहते हैं, तो वो इनकम जो टैक्स लगता है, कहते हैं वो टू टैक्स अभी दे के जाना है, ठीक है, वो टैक्स तूने बिना पे किए नहीं जाना। तो ये सिंपल आपकी सेकंड एग्जाम्पशन थी, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो पर्सन कहते हैं इंडिया छोड़ के जाता है, ठीक है, जितना भी टाइम, ठीक है, उसने इंडिया में स्टे किया होता है, कहते हैं उस टाइम जितना भी उसने इनकम कमाई होती है उस पर जितना भी इंटरेस्ट बनता है, ठीक है, गवर्नमेंट ने उसका वेट नहीं करना कि ये जो इंटरेस्ट बना है पर्टिकुलर इनकम पे, ये वो क्या पे करेगा assessment year में, ठीक है। उसने क्या करना है गवर्नमेंट ने, उसने कहना है कि जितना भी तूने इंटरेस्ट कमाया है, जितना भी तूने अपनी इनकम कमाई है, उस पर टोटल अमाउंट का इंटरेस्ट मुझे अभी के अभी पे करके दे previous year में, ठीक है। एंड जब तक तू पे नहीं करेगा तब तक हम तुझे कहीं भी इंडिया से बाहर नहीं जाने देंगे। नेक्स्ट आपकी एग्जाम्पशंस है assessment of any A O I, B O I, A O P, sorry B O I, A J P established only by और only for a limited period. इसका सेक्शन है वन सेवेंटी फोर ए, ठीक है। कि जो आपका ए ओ पी, ठीक है, artificial of person, B O I body of a corporate, artificial judicial person, ठीक है, ये सभी चीज़ें, ठीक है, ये कहते हैं एस्टैब्लिश तो हुई हैं, ठीक है, इनकी होंद हुई है, but for a limited period, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने, ठीक है, ए ओ पी एस्टैब्लिश की, ठीक है, बाय the act, ठीक है, not by law, आपने, ठीक है, एक सिचुएशन के अकॉर्डिंग, ठीक है, आपने एक्ट पास किया एंड उस एक्ट के अकॉर्डिंग आपने एक ए ओ पी, ठीक है, क्रिएट कर दी, ठीक है, एंड उसकी जो टाइम लिमिट थी वो क्या थी, स्पेसिफिक थी कॉन्ट्रैक्ट में, सिक्स मंथ, ठीक है। इसके छः महीने बाद इसने अपने आप ही डिसॉल्व हो जाना, ठीक है। अब देखिए इस ए ओ पी ने सिक्स मंथ काम तो किया होगा, ठीक है, और जो छः महीने में कहते हैं जितनी भी इसने इनकम कमाई है, ठीक है, उस पर भी इसको टैक्स की अमाउंट पे करनी होगी, ठीक है। एंड अगेन हम जो टैक्स की अमाउंट लेंगे वो कब लेंगे, again in the previous year में, कि जिस छः महीने के बाद, ठीक है, जितनी भी इनकम कमाई है उसने, ठीक है, उसे कैलकुलेट करने के बाद उसके ऊपर साथ ही साथ कहते हैं जो टैक्स है वो टैक्स की अमाउंट लगा के आप किसको पे करेंगे, अपनी गवर्नमेंट को पे करेंगे, ठीक है। गवर्नमेंट इस केस में भी बिल्कुल भी वेट नहीं करती कि जो उसने लिमिटेड टाइम में, ठीक है, जितना भी उसने इनकम कमाई है वो assessment year में पे करे, क्योंकि असेसमेंट क्योंकि छः महीने बाद तो वैसे उसने बंद हो जाना, ठीक है, तो मे बी उसके बाद, ठीक है, वो टैक्स ना पे करे, कुछ बहाने लगा दे, ठीक है, ये सब चीज़ें। तो इस केस में भी क्या करती है जो अपनी गवर्नमेंट होती है, कहते हैं जो टैक्स की अमाउंट है वो कब कलेक्ट करती है, इन the previous year में, not in the assessment year.
Next exemption, persons who likely to transfer their assessed assets to avoid tax, ठीक है, वो पर्सन, ठीक है, जो अपनी एसेट को ट्रांसफ़र कर देते हैं but for what purpose, to avoid tax, ठीक है, अपने टैक्स को कम करने के लिए अपनी जितनी भी एसेट्स हैं उनमें कुछ पार्ट या कुछ एसेट्स किसी थर्ड पार्टी को ट्रांसफ़र कर देते हैं ताकि उनकी एसेट कम शो हो, प्रॉफिट कम शो हो और उनका टैक्स भी कम शो हो। एंड इसके सेक्शन कौन सा ये, इसका सेक्शन है वन सेवेंटी फाइव, ठीक है। अगेन जब एक पर्सन, ठीक है, अपनी टैक्स लाइबिलिटी को कम शो टैक्स लाइबिलिटी को कम पे करने के लिए जो अपनी एसेट है, ठीक है, उसको ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है, इन the wrong intention के साथ किसी थर्ड पार्टी को, then उस केस में भी क्या गवर्नमेंट क्या करती है, कहते हैं जितनी भी एसेट, ठीक है, उस एसेट से कुछ ना कुछ इनकम तो जनरेट हुई होगी, then जितनी भी इनकम जनरेट हुई है उस एसेट से उसका टैक्स मुझे अभी के अभी पे कर। एंड अगेन इस केस में भी गवर्नमेंट बिल्कुल भी वेट नहीं करती कि वो जो पर्टिकुलर पर्सन है, ठीक है, वो assessment year में टैक्स पे करे, ठीक है। कोई भी पर्सन जो अपना एसेट को बेच रहा है या एसेट को, ठीक है, दे रहा है किसी थर्ड पार्टी को इन दी टैक्स को अवॉइड करने के लिए, then government क्या करती है, उस पर प्रोसीडिंग फाइल करती है कि जितनी जो एसेट, ठीक है, तू दे रहा है, ठीक है, उस पर जितनी भी तुझे कमाई हुई है उसका टैक्स मुझे अभी के अभी टैक्स मुझे अभी के अभी पे कर दे। लास्ट है आपकी एग्जाम्पशन डिसकॉन्टिन्यूड बिजनेस, ठीक है, कि जो बिजनेस ही कहते हैं बंद हो गया हो या बंद होने पे आ रहा हो, ठीक है, उस पर गवर्नमेंट क्या करती है, देखो जो जितने भी हमने ये पहले वाले केस किए, ठीक है, अपने फर्स्ट फोर केसेस किए, इनमें क्या था कि जो टैक्स है वो कब मिलता है गवर्नमेंट को, in the previous year, not in the assessment year. But ये जो होता है डिसकॉन्टिन्यूड बिजनेस, इसमें कहते हैं जो डिसीजन होता है वो किसका होता है, आपका असेसिंग ऑफिसर का, ठीक है, आपका असेसिंग ऑफिसर होता है जो क्या करता है, कहते हैं आपकी इनकम पे क्या करता है, टैक्स को कैलकुलेट करता है, इनकम पे टैक्स को कैलकुलेट करता है, ठीक है। एंड उस असेसिंग ऑफिसर को एक पावर या एक ड्यूटी दी जाती है, ठीक है, कि हाँ भाई तेरी मर्जी है कि जो बिजनेस, ठीक है, बंद होने वाला है, ठीक है, उसके ऊपर जो टैक्स की जो कलेक्शन करनी है तूने, वो तेरी मर्जी है, चाहे वो तू previous year पे कर, चाहे तू कर अपनी assessment year में, ठीक है, बट हमें टैक्स चाहिए, ठीक है। It means यहाँ अल्टीमेट लाइबिलिटी किसकी होती है, असेसिंग ऑफिसर की। अगर असेसिंग ऑफिसर को इससे फाइंड लगता है, ठीक है, कि जो डिसकॉन्टिन्यू बिजनेस है कि जिसका सपोज बिजनेस बंद होने वाला है, जैसे कि जेड, ठीक है, बीइंग अ बिजनेसमैन, उसका ड्यू टू सम रीज़न, ठीक है, बिजनेस बंद होने वाला था, ठीक है, एंड अगेन उसका बिजनेस सिर्फ छः महीने चला, ठीक है, छः महीने के बाद उसने क्या किया, मैं अपना बिजनेस क्या कर दूंगा, डिसकॉन्टिन्यू कर दूंगा, बंद कर दूंगा, क्योंकि ड्यू टू इतने सारे लॉस उसको होते थे, ठीक है। एंड तब ये जो डिसीजन है, ठीक है, टैक्स का, वो किस पे आता है, असेसिंग ऑफिसर पे, ठीक है। असेसिंग ऑफिसर को एक स्पेशल पावर दी जाती है कि हाँ भाई जिस जिस बिजनेसमैन का, ठीक है, बिजनेस बंद होने वाला होता है, उसकी पहले अर्निंग देख, ठीक है, अर्निंग देखने के बाद जो टैक्स है वो निकालो, ठीक है, टैक्स निकालने के बाद टैक्स की अमाउंट फाइंड करने के बाद, ठीक है, जो अल्टीमेट डिसीजन होता है वो किसका होता है, असेसिंग ऑफिसर का, कि वो जो टैक्स की अमाउंट है उसने इस पर्टिकुलर बिजनेसमैन से previous year में लेनी है या असेस assessment year में लेनी है, ठीक है। अगेन अगर उसे लगता है कि जो बिजनेसमैन, ठीक है, ये इसमें भी शायद वो आगे आ जाके टैक्स ना पे करे, then वो क्या करता है, previous year में ही टैक्स को कलेक्ट कर लेता है। बट अगेन अगर उसे लगे कि हाँ भाई चलो ठीक है, maybe due to some reason, due to some technical reason, ठीक है, इसका जो बिजनेस है वो बंद हो गया है, क्योंकि यहाँ भी बंदा अच्छा, ठीक है, मे बी शायद टैक्स पे कर दे, then उस केस में क्या करेगा, assessment year की वेट कर सकता है। बट अगेन अगर असेसिंग ऑफिसर, ठीक है, assessment year की वेट करता है then उस केस में क्या होगा, लाइबिलिटी किसके सर चढ़ेगी, अपनी assessment year के असेसमेंट ऑफिसर के सर होगी। क्यों, अब देखो अब देखो सपोज अगर असेसिंग ऑफिसर ने जेड को बोला, ठीक है, जेड बिजनेसमैन को बोला कि हाँ भाई चल ठीक है, तूने जितनी भी, ठीक है, अपनी इनकम को कमाया है उस पर टैक्स तूने अपने नेक्स्ट ईयर में पे कर देना, ठीक है। मे बी शायद अगर वो ये जो पर्सन है, ठीक है, वो पहले तो लाइबल, ठीक है, पहले तो ऑनेस्ट था, then बाद में वो पर्सन क्या अगर चेंज हो गया, ठीक है, it means उसने वो पर्सन ने टैक्स नहीं पे किया, ठीक है, then उस केस में जो लाइबिलिटी होती है वो किसके सर आती है, असेसिंग ऑफिसर के आ, से आती है, ठीक है, कि हाँ भाई तूने प्रॉपर चेकिंग क्यों नहीं की, ठीक है, अगर प्रॉपर चेकिंग की होती तो तूने उसी टाइम ही टैक्स क्यों नहीं कलेक्ट किया उस पर्सन से। सिंपल आज की वीडियो में हमने सीखा कि जो आपका टैक्स होता है, ठीक है, उसका basic rule क्या होता है कि जो आपका इनकम है, ठीक है, इनकम को आप कमाते हो इन the previous year में, और उस इन, जो आपकी इनकम कमाई होती है previous year में उसमें आप टैक्स करते हो इन the assessment year की अगले आने वाले समय में, ठीक है। ये आपका basic rule था कि पहले इनकम को कमाओ, इनकम को कमाने के बाद उस पर टैक्स जो है आपने अगले साल पे करना है, ठीक है। आज हमने की है इसके एक्सेप्शंस की, मतलब कहाँ कहाँ ये basic rule अप्लाई नहीं होता, कि मतलब basic rule के अकॉर्डिंग जो आपका टैक्स है वो कब कलेक्ट होता है इन the assessment year में, ठीक है, एंड एक्सेप्शंस के अकॉर्डिंग जो आपका टैक्स है वो कब कलेक्ट होता है इन the previous year में। इसकी एक्सेप्शन क्या थी, वन सेवेंटी टू से लेकर वन सेवेंटी सिक्स तक इसके सेक्शन थे, ठीक है। फर्स्ट सेक्शन है one seventy two shipping business, ठीक है, कि अगर किसी पार्टनर का, अगर किसी बिजनेसमैन का, ठीक है, शिपिंग बिजनेस है, ठीक है, एंड उसको कहते हैं वो है क्या, नॉन रेजिडेंट पर्सन है, then उस केस में क्या होगा, अगर उसने कोई भी इनकम कमाई है इंडिया की टेरिटरी से, इंडिया की कंट्री से, ठीक है, then उसको टैक्स उसी समय ही पे करना होगा। नेक्स्ट आपका पर्सनल लिविंग इंडिया कि अगर कोई भी पर्सन, ठीक है, अपनी इंडिया को छोड़ के जा रहा है then उसने अपना टैक्स पे करना होगा इन the previous year में। उसके बाद नेक्स्ट है कि assessment of any A O P A O P B O I A G P etcetera. कि अगर सपोज अगर आपकी कोई भी तरह की A O P B O I and A G P, ठीक है, फॉर अ लिमिटेड टाइम के लिए बनी हुई है, ठीक है, बाय एन एक्ट, then उस केस में भी उनको जितना भी इनकम हुआ है उस इनकम पे टैक्स उनको previous year में ही पे करना होगा। उसके बाद next person who likely to transfer their assets to avoid tax, कि जो पर्सन, ठीक है, अपनी एसेट को बेचते हैं, एसेट को अपनी थर्ड पार्टी को देते हैं अपनी टैक्स को कम करने के लिए, कहते हैं उस एसेट पे जितना भी हमको इनकम हुई है वो इनकम पे जितना भी टैक्स है उस पर्सन को कब कब पे करना होगा, अपनी इन the previous year में पे करना होगा। एंड लास्ट है डिसकंटिन्यू बिजनेस की, अगर किसी बिजनेस का, अगर किसी बिजनेस मैन का, ठीक है, बिजनेस डिसकंटिन्यू हो रहा है then उस पर जो टैक्स है, ठीक है, वो उसने तो कलेक्ट की टैक्स उसने पे करना ही करना है, एंड वो जो टैक्स पे कैसे करता है, बाय और according the decision of a assessing officer, ठीक है। अगर असेसिंग ऑफिसर ने बोला कि हाँ भी इसी साल की प्रीवियस हमें टैक्स पे करो, then वो इसी साल टैक्स पे करेगा। एंड अगर असेसिंग ईयर में उसे छूट दे दी कि हाँ भी चल कोई बात नहीं, तो अपने नेक्स्ट ईयर में कि अपने असेसिंग ईयर में टैक्स पे कर दें, then वो क्या करेगा, अपने असेसिंग ईयर में टैक्स पे करेगा।